जहीं दोस्तों वेल्टम बैक और एक नए वीडियो में और एक ने टोपिक के साथ में हूद प्रदेव और में हो राजेश की वीडियो का टाइटल है इंडिया वर्लकॉप 2023 में पाकिस्तन को लाथ और अफगानिस्तान को प्यार पाकिस्तन मेडिया सुन है तो उसमें क्या हा अच्छे रिलेशन है अच्छे ट्रेड भी अभी चालू है अफगानिस्तान के साथ पर अच्छी मित्रता निवाता है अफगानिस्तान वैसे प्यार और आप लोगों को तो में लपकुसी समझ में नहीं आदि पहले प्यार दिया था तो उसको वह आपने ठुक्रा रिया ल अच्छे अच्छे आएगा परकिस्टान यू आपके लिए तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिका और विडियो सब्सक्राइब कर लोगों का इंडिया जितना भी लूग है जिन्दाबार बहुत सारे अफगानिस्तान के लोग हिंदोस्तान में आये हुए हैं वर्ट कप देखने के लिए और जिस तरीके से वहां पर प्यार मिल रहा है यकिन करें कि देख के दिल बड़ा खुश होता है तो मैं स्पेशली पाकिस्तानियों से पूछना चाहता हूँ और मूदी के भारत में इंतहा पसंदी ने हर हद पार करती है हिंदुतवास सोच के लोगों ने जैंचल्मन गेम को भी ना बक्षा पर जिस तरह का रिस्पॉंस वहां के आमदाबाद के क्राउड ने दिया है रिजवान को पाकिस्तानी टीम को वो हूटिंग और वो इस तर मेह वहां पर ऐसा कुछ भी नहीं है सबसे अची बात जो रिजवान ने माशालला उसने ग्राउंड में खड़े होके नमाज पड़ी जो के इंदों के बीच में खड़े होके सो एक पाकिस्तानी कहते हैं हम क्यों हार जाते हैं अरे क्रिकिट की पिच पर क्रिकिट खेलो मज के क्राउड ने विक चेंडियम ने जैश्री राम के नारों ले गे थी जब लिस्वान नहाज पड़े ग्राउंड में तो पॉलिटिसाइज नहीं होता लेकिन जब पब्लिक जे श्री राम बोले तो पॉलिटिसाइज होता है। यह मैच में क्या हुआ है? सुने हैं, इनकी टांगे काम थी हमारे ख्लाडियों की। वो कोच ने तो यह कह दिया, उसने का यह तो भाही तो ड्रा देने वाली फिलिंग थी। जितना प्रेशर आपके उपर पड़ेगा पाकस्तानों पे भारत उतना राइस करेगा। भारत विल लोग मोर बैटर, भारत विल लोग मोर स्टॉंगर, भारत विल लोग मोर पीसफुल। हलो वोस्तो, जैसे के आप जानते हैं कि अभी इंडिया के अंदर क्रिकेट बड़कप 2023 चल रहा है, जहां पर दुनिया के सभी क्रिकेट नेशन इंडिया के अंदर बड़कप खेलने आये हैं, जिन्होंने इस बड़कप के लिए क्वालिफाई किया है, सब टीमियां पर प लेकिन कहते हैं जहां पर पाकिस्तानी पहुंचते हैं वहां कुछ न कुछ ये गड़बर करते हैं और ही हाल पाकिस्तान टीम के साथ हुआ क्योंकि जैसे ही पाकिस्तान टीम ने सिरलंका के खिलाब मैच जी थी तो पाकिस्तान का जो दिमाग है साथी अस्मान पर पहुंच ग पर इसके पहले आपको पता है कि यही पाकी प्लेयर ने कुछ समय पहले इंडिया से जितने पे बीच मैदान पे ही नमाज पड़े थी लेकिन जब आहमदाबाद में पाकिस्तान टीम हारी भारत के आथ हो तो कुछ भारती दर्सक ने भी मौहमद रिजवान के एक्सन पर रिय है जो हिंदुस्तान आया हुआ है वर्ल्ड काप देखने के लिए ये क्रिप जड़ा देखिए उसके बात करते हैं बात आज हमारे लिए पुषी का जिने आज हमारे लिए बहुत बला जिने तो दोस्तो ये मेरा फ्रेंड है इसका नाम बाचा खान है और ये जो है अभी इस टाइम हिंदुस्तान में है लेकिन भाई सिब इसकी बात नहीं हमारे बहुत सारे दोस्त या रिश्टेदार हिंदुस्तान में आये हुए हैं और बहुत सारे अफगरनिस्तान के लोग आये रहा है, खुशी के क्लिप्स आ रहे हैं, वीडियो जा रही है, यकिन करें कि देख के दिल बड़ा खुश होता है, दिल देख के भाई मैच की खुशी अपनी जगा, यह जो हर रोज एक क्लिप आ गया रहा है, कि अफगानिस्तान और हिंदुस्तान के लोग वहां पे कितना ज वरदस प्यार है एक दूसरे में, तो यह चीजे भाई किसी को आजम नहीं हो रही, हिंदु और मुस्लिम दोनों मिलकर जो है, वह अफगानिस्तान के लोगों के साथ मिलकर सेलिबरेट कर रहे हैं, कुछ लोग बोलते थे कि यार मुसल्मान बड़े तकलीफ में हैं वहां प लाते करते हैं, यह सब प्रोपेगेंड़ा है, तो मैं स्पेशली पाकस्तानियों से पूछना चाहता हूं, कि भाई, अफगानिस्तान जब से हिंदुस्तान गया है, और यह वल्ल्ड कप भी अच्छा हुआ कि हिंदुस्तान के अंदर हुआ है, सब दुन्या को पता चल गय कि हिंदुस्तान एक फीसफुल कंट्री है, और हम चाहते हैं कि जल से जल पोक हिंदुस्तान ले और अफगानिस्तान और हिंदुस्तान का एक बॉर्डर मिल जाए, ताके भाई, आराम से हम लोग इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी कर सकें, और अपने दूसरे गर जाने के दर्खास दायर कर दी गई है, और अब ग्राउन में नमाज नहीं अदा कर सकते, फिर पाकिस्तानी कहते हैं, हम क्यों हार जाते हैं, क्या वजूहात हैं कि हम हार, अरे क्रिकट की पिच पर क्रिकट खेलो, मस्जिद में नमाज पड़ो, एक तरफ ये सोच है, और दूसरी त nossa होनी चाहिए खेलोे उपर, उस ने खेल से जुड़ेए बत की है, मिक आर्थर ने पाकिस्तान के लोगों को गुम्रह करना की कोशिश की है, लोगों की हम पाकिस्तान भारत में खेल अर भारत में देल पाकिस्तान नही शपाने की की गई है, तो लोगों की जो घल डरदिय सबसे बड़ा स्ट्रेडियम एक सवाल उठाया जा रहा है कि निरिंद्रा मोदी स्ट्रेडियम के अंदर हर तरफ तरंगा था और पाकिस्तानी सिर्व एक ही जड़ा रहा है जिसके वायर से टीम पे बहुत प्रेशर बना और वो नहीं खेल सकी मैं आपको एक बाप पता हूँ जब एक जंग होती है अच्छा हमारे अंदर कॉंफिडेंस नहीं था ये पहले से हरे हुए थे तक इनको लगता था कि हमने शायदे हमारे साथ कौम नहीं हैं यहाँ बैठके हम दौाएं कर रहे हैं मस्जिदों में दौाएं हो रही हैं बैठक कि लोग कर दोते हैं लोग थे दूज्ट हैं मत्तलु अमने शपोर्ट किया यह बिलकुल किया मैं लगत इनको चाहिए के लड़ते उनको बताते कि नहीं हम हैं हम थे हम तिहारी कर कर के आप विंदों में इनके क्राओड में और इन के स्टेडियम में अ Right ratio आम के नारे लेग स्टेडियम की इंतजामियां बड़े बड़े स्पीकरों के ओपर जैश्री राम चला रही थी उससे कुछ नहीं होता और हमारा एक मुस्लमान प्लेयर भई वो जहर क्या होता है मुहमद रिजवान मुस्लमान है येस ही इस मुस्लिम तो उससे प्रब्लम क्या है आपको वह वह आपको प्रण वह बाते हैं वह द्टेड़ा रहा है तो ये मतलब नहीं है कि हम क्रिकेट के ग्राउंड में जाके कहीं पे भी हूंट में एक टेटू दिखाने जाओ तो यहां पर को लिखा है यहां पर आम का लिखा था कि हमें हमारे जैसे आप नमाज पढ़ता हो तो तो क्या कि हमें याद रहे हमारे में ऐसा नहीं होता कि पांस बार मतलब यह सब कुछ करना चाहिए हम दो टाइम भगवान से प्रातना करते और हर एक सेकेंड प्रातना हमारी चालूब होती है उसका वह बड़ लेकिन हमार का कहने का मतलब यह है कि क्रिकेट जो ग्राउंड व मुसलमान टीम नहीं है मुसलमान लोग नहीं है उसमें तो क्या वह बाबर ने मतलब में आके नमाज पड़ यह नमाज का कोई विरोद भी कर रहा है यह सब लोगों ने प्रपगंडा इसमें जोड़ दिया है लेकिन मैं आपको बता दूँ कि जब वेक्रिकेट जब से स्ट रहे थें उसी दोरान यह भी गई थी और लिकेट गई तो और जाधा नारे बलंफ हो गए और जब नारे और बुलंब होगे उस समय ही खिद्षान की वहिकेट की और डिल्वां को पवैलियन में बेज़ा यह भारत में नहीं हो सकता है आला कि दिखो ऐसा नहीं है पाकिस्तान की टीम अच्छा खेलती है तो उसको सब सब्लोग करें प्लेएर को सब्सक्राइब करें कि कि यह टुद्र की अच्छी बात है वह आवाम के साथ ना रखी जाए लेकिन बारत की जो गलत कोई है उसको इतना उसाला जाए इतना उसलाजै कि हरें जो बच्छा सोर थे कानों वे भी यह बात जाए तो देखो भारत पाकि सब्सक्राइब कर रहे हैं तो बताओ आपकी नहीं हुई क्या न्यूजिलेंड इदर है बंगलादेश इदर है अफगानिक्स्तान इदर है साउथ आफ्रिका है फिर ऑस्टेलिया है इतनी सारी यहां लग रहा है कि अवां को भारत की सच्छा है वो दिखना बस यही टार्गेट है पाकिस्तान की मीडिया का इसलिए मीडिया वाले जो है प्रपकंड़ा पहला रहे हाला कि यह जूट बता के प्रपकंड़ा रहा है ताकि आवाम जो है वह अनबढ़ गवार्व की पता आँ उन्हीं में ही बीजी रहे और इन लोगों को देश को जितना लुट ना है उतना पहलता है यही इसके पीशे का पूरा का पूरा सत्य है और कोई सत्या नहीं है रिज्वान को किसी ने यहां कृति नहीं किया है एक वाकिल ने कम्प्लेंड मरलब आइसे को की है वह हम मानते है बट उसी वकिल ने आपके पत्रकार को भी घर भीजा जो और उसमें आप बोलो और रिजवान की यहां पर रिजवान जो है न हम प्लेयर है उसको प्लेयर के इच्छत करते हैं और सब ने इच्छत किये और पाकिस्टान के सामने यह होने ही वाला यह पूरे वर्ड जानता है क्योंकि आपकी हरकत ही ऐसी और दूसरी बात बाकि अभी अभी कल आज ही मैंस है पार भारत का आप देख लेना सब्सक्राइब लगेंगे पिर बंदे मात्रम भी होगा और जो है वह मलब उसके इसाप से करें तो यह था तो हमारे अशी होता है यही रहा और आप यहां पर आके एक्षप्टेशन पूस और रख रहे हो तो नहीं नहीं होने वाली बाकि टीम भी है ना आप एकी तो नहीं आपकी अर इन लोगों को महमान वेती थी वह आवाम को दिखाओ आपकी टीम को कैसे संभाल के रखा कोई वह नहीं बताएंगे उसकी न्यूज मीडिया नहीं वह तो मैंने क्लियर कर दीना क्यों नहीं बताएंगी वह भारत के लिए अच्छी बात नहीं बता सकता कपी नहीं बता सकता बाकि जो भी आपको ठीक लगे यह वर्ल्ड कप है अभी यह जो है सेलिब्रेशन का टाइम है अभी चल रहा है तो यह होता रहेगा और खास करके भारत में को यह लग रहा कि आप एक सीज करनी है जब पाक पारे लोग है जिसको टिकेटें नहीं मिली है और हालाकि टिकेट दो मैंने पहले से बुक हो गए थी पेशल भारत-पाकिसान की मेस देखने के लिए आपको वहीं समझना साहिए हमारे देख़ो हमारे को दूसमनी हमारे विरुत कब बनते हैं हमारा ही विरुत क्यों लोग क नहीं कर रहा है आला कि वो उसका रिलीजन है नमाज पढ़ता है पढ़ सकता है कोई दिकत नहीं लेकिन कहने का मतलब है नमाज आप पढ़ो कोई दिकत नहीं बढ़ उसका जो ठिकान है वहां पर पढ़ो क्रिकेट में नहीं वहां पर स्पोर्ट होता है आप जो पूरे इंड जबने लगा और हमारे टीम में मुसल्मान के जो प्लेयर है हमारे दीज के बेटे वह खिलते हैं कभी देखा एक वीडियो में को दिखा दो कि अभारत का ये मुसल्मान प्लेयर है जिन्हों नमाज पढ़ना मजीद है उसके लिए बढ़ो किसी कोई कहा मना कर रहा है होना भी नहीं चाहिए कोई भी हो अग कोई भी धरम से हम यदि प्रातना करते हमारा कोई नहीं करते हैं दूसरी के द्रम को बेज़त क्यूं करें उसको हम सन्मान देते हैं उसका रिलीजन अच्छा है उसमें क्यों मना करें तो कोई दिक्कत नहीं है नमाज को इसको इसमें मत खुशेडों में यह भी और एक वीडियो में बोड़ रहा हूं इसमें कोई इसमें लाने की ज़रूरत नहीं है हाला कि कुछ हलात ऐसी हो गई होगी तो जिसका मतलब कुछ और हुआ होगा लेकि उसको सही आएने से दिखोंगे तो भी आपको पता चल जाएगा तो दोस्तों इस वीडियो को यहां पर वाइंड आप करते हैं मिलते हैं और एक नए वीडियो में आपके साथ तिल देन जैनी जहागा यहीडिया हुआ है झाल जैनी जैनी झालो जैनी जैनी